हाय एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट साइंस का lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं हमारे 9th स्टैंडर्ड के लिए साइंस सब्जेक्ट का जो हमारा चैप्टर चल रहा था फ्रेंड, जिसका नाम है chapter number 13 carbon an important element. आज हम इस पर्टिकुलर चैप्टर का लेक्चर नंबर 5 आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट lecture video होने वाला है। तो दोस्तों, इसके पहले का जो लेक्चर था हमारा लेक्चर नंबर 4, उसमें आपको याद दिला दे कि क्या क्या हमने स्टडी किया था। हमने देखा था कि क्या होता है एक तरीके से हाइड्रोकार्बन्स, हाइड्रोकार्बन्स के बारे में चर्चा किया था। एंड हाइड्रोकार्बन्स भी दो तरीके थे, हमने देखे थे सैचुरेटेड एंड अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन, आपको याद होगा। एंड किस प्रकार उसमें बॉन्डिंग होता है, सिंगल बॉन्ड का, डबल बॉन्ड का एंड ट्रिपल बॉन्ड का, तीनों का एग्जांपल्स के साथ हमने एक्सप्लेन किया था प्रीवियस लेक्चर में। तो जरूर से आपने देखा होगा, अगर आपने नहीं देखा है तो दोस्तों जाके देख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट lecture video था। तो आज का इस lecture video की बात करेंगे लेक्चर नंबर 5 में हम लोग को स्टडी करना एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है कार्बन, क्योंकि चैप्टर तो कार्बन ही है वैसे भी, तो हम लोग ने बहुत सारी चीज इसके ऊपर पढ़ ली है, एलोट्रोप्स पढ़ लिया, हाइड्रोकार्बन के बारे में पढ़ना है, लेकिन अभी हम लोग को थोड़ा सा चर्चा करना है कार्बन के बारे में कि कार्बन क्या होता है, कैसे रिएक्ट करता है, इसके कुछ प्रॉपर्टीज के बारे में एंड इसके कुछ कैटेगरीज के बारे में हम लोग पढ़ाई करेंगे। ठीक है, तो कार्बन, तो सबसे पहली बात कार्बन के बारे में कुछ विशेषताएं बताना चाहूंगा कि कार्बन जो होता है बेसिकली कार्बन की बात करें या फिर इसके पास एक जब कंपाउंड फॉर्म में जब जाता है, वो कार्बन तो एलिमेंट हो गया, लेकिन कंपाउंड फॉर्म में जब जाता है तो उसको हम लोग बोलते हैं कार्बन डाइऑक्साइड। अब ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो नॉर्मली कैसे हम लोग आइडेंटिफाई कर पाएंगे whether it is a carbon dioxide और नॉट। तो आपको याद होगा कि इसके पहले एक दो लेक्चर्स के पहले हमने टाइप्स ऑफ कोल डिस्कस किया था। तो अगर हम लोग एक कोयला लेते हैं दोस्तों, समझ लो ये क्या है, मेरा एक कोयला है, ठीक है, ये कोयला है, कोयले को अगर मैं बर्न कर रहा हूं यानी कि जला रहा हूं इसको, ठीक है ना, एक फ्लेम है मेरा, समझ लो ये फ्लेम है, ये एक मोमबत्ती रखा है मैंने, ठीक है, मोमबत्ती से मैं क्या कर रहा हूं, इसको हीट कर रहा हूं किसी चीज से पकड़ के, ठीक है ना, एक चिमटा से मैंने पकड़ा हुआ है लेट सपोज, ठीक है ना, इसको पकड़ के मैं जला रहा हूं, <coughs> ठीक है, <coughs> सॉरी, इसको मैं जला रहा हूं। तो क्या होगा कि जब मैं कोयले को जलाऊंगा तो कोयला जलेगा एंड कोयला जलने के बाद इसमें से क्या निकलेंगे, फ्यूम्स निकलेंगे। फ्यूम्स मतलब एक तरीके से वेपर जैसे, गैस जैसे कुछ तो निकलेगा। और वो गैस के ऊपर अगर मैं एक ब्लू कलर का लिटमस पेपर रखूं, ठीक है ना, इसके ऊपर मैं क्या करूंगा, एक ब्लू कलर का लिटमस पेपर रखूंगा गीला करके, तो ये जब, जो हमारा गैस उसमें से निकल रहा था, ठीक है, ऑब्वियसली जो गैस निकल रहा था, तो ये ब्लू लिटमस पेपर को वो कन्वर्ट कर देगा, किसमें कन्वर्ट कर देगा, blue litmus paper gets converted into red. इसका मतलब ये ब्लू से रेड क्यों हुआ दोस्तों, क्योंकि यहां पे सोचने वाली बात यह है कि जब भी हम लोग कोल को बर्न करते हैं तो उसमें से जो गैस ब्लैक कलर का जो निकल रहा था दोस्तों, वो था हमारा कार्बन डाइऑक्साइड। ये आपको याद रखना है। और याद क्यों नहीं रहेगा, ऑब्वियसली क्योंकि कोयला जो होता है वो कार्बन से ही बनता है। तो यहां पे हो क्या रहा है, coal is nothing but carbon, pure carbon है, कोयला जो है मेरा कार्बन है। एंड जब भी मेरा कार्बन, जब ये चीज को जला रहा हूं मैं, बर्न कर रहा हूं, तो किसके प्रेजेंस में जल रहा है, किसके उपलब्धि में यहां पे जल रहा है, वो ऑक्सीजन के प्रेजेंस में जल रहा है। तो carbon plus oxygen gives CO2, carbon dioxide मिल गया। एंड ये कार्बन डाइऑक्साइड जो होता है वो एसिडिक इन नेचर होता है, ये आपको याद रखना है।
कार्बन डाइऑक्साइड जो होता है एसिडिक होता है एंड ये एसिडिक होने के कारण ही इसने ब्लू लिटमस पेपर को कन्वर्ट कर दिया किसके अंदर, रेड के अंदर। तो क्योंकि हमने एक चीज पहले भी पढ़ा था, आपको याद होगा अगर, अ, एट में या फिर नाइन्थ में भी था शायद, कि कोई भी चीज जब एसिडिक होती है तो ब्लू लिटमस पेपर को वो रेड में कन्वर्ट होती है एंड कोई भी चीज अगर बेसिक होती है तो रेड लिटमस पेपर को वो ब्लू में कन्वर्ट कर देता है। तो ऑब्वियसली यहाँ पे ब्लू लिटमस पेपर रेड में कन्वर्ट हो गया, इसका मतलब जो मेरा यहाँ से जो गैस बाहर निकल के आ रहा था वो कौन सा गैस था यहाँ पे, वो कार्बन डाइऑक्साइड गैस था। एंड वो कार्बन डाइऑक्साइड गैस क्या है, एसिडिक इन नेचर है। वो चीज आपको याद दिलाने की मैं कोशिश कर रहा हूँ। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूँ कि ये सबसे पहला एक तरीके से एक्सपेरिमेंट आप बोल सकते हो, और ये आपके पास अगर कोयला वगैरह है तो आप इसको करके देख सकते हो। बस आपको लिटमस पेपर बाहर से खरीद के लाना पड़ेगा, तो आप ये खुद से ही घर में एक्सपेरिमेंट करके देख सकते हो। लेकिन हमेशा बोलूंगा सेफ्टी के साथ करो, प्रिकॉशंस लेके साथ करो, ताकि कुछ भी यहाँ पे गड़बड़ ना हो। ठीक है, तो ये चीज ध्यान में रखना। तो ये तो हमने बात कर लिया कार्बन डाइऑक्साइड का। एक और यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड का एक्सपेरिमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं आपको समझाना चाहता हूं कि लेट्स सपोज कि मैंने क्या किया, एक टेस्ट ट्यूब ले लिया एंड टेस्ट ट्यूब में मैंने क्या भर दिया दोस्तों, एक तरीके से, आ, लाइम वाटर जिसको हम लोग बोलते हैं, ठीक है ना, लाइम वाटर, आ, भर के रख दिया। ठीक है, तो समझ लो मैंने क्या ले लिया यहाँ पे, एक तरीके से टेस्ट ट्यूब ले लिया। अब टेस्ट ट्यूब में क्या भर रहे हैं हम लोग, लाइम वाटर। ठीक है, ओके, तो ये मेरा समझ लो टेस्ट ट्यूब हो गया। इसके अंदर मैंने, इसके अंदर भर दिया मैंने लाइम वाटर, जो कि ट्रांसपेरेंट एक लिक्विड होता है, पानी जैसा लिक्विड होता है। ट्रा-, आ, क्या भर दिया मैंने, लाइम वाटर, <clears throat> लाइम वाटर, ठीक है ना। अब लाइम वाटर भरने के बाद मैं क्या कर रहा हूं, इसमें एक स्ट्रॉ डाल रहा हूं, ठीक है ना, एक पाइप जैसा स्ट्रॉ डाल रहा हूं, और उसको अपने माउथ से, जैसे कि समझ लो कि मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं कि, आ, मेरे पास एक टेस्ट ट्यूब था, ये, ये टेस्ट ट्यूब है मेरा, और मैं क्या कर रहा हूं उसमें, आ, भर के रखा है मैंने लाइम वाटर, और उसके अंदर मैंने क्या किया, एक तरीके से स्ट्रॉ डाला, स्ट्रॉ होता है नारियल पानी पीते हो, स्ट्रॉ डाला और एक जोर से फुक्की मारता हूँ, फूक मारता हूँ ऐसा। तो फूक मारूंगा तो इसके अंदर क्या आ जाएगा, एक तरीके से बबल्स आ जाएगा, और ये जो कार्बन डाइऑक्साइड इसके अंदर आ जाएगा, क्योंकि मैंने जो फूक मारा तो मेरे मैंने अंदर से क्या निकाला, कौन सा गैस निकाला, कार्बन डाइऑक्साइड निकाला। यानी कि ये जो लाइम वाटर था उसमें मैंने क्या पास कर दिया, अभी एक तरीके से कार्बन डाइऑक्साइड पास कर दिया। तो जब भी ये लाइम वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड जब रिएक्ट, रिएक्ट जब करेंगे तो ये जो ट्रांसपेरेंट लिक्विड था ना, ये बन जाएगा मिल्की लिक्विड, यानी कि इसका जो कलर हो जाएगा वो दूध जैसा कलर आ जाएगा। इसका मतलब क्या होता है, एक, एक फेमस स्टेटमेंट है और ये टेंथ लोग को पूछता है, टेंथ वाले लोग को पूछता है कि carbon dioxide converts the lime water into milky. क्यों? क्योंकि जब भी कार्बन डाइऑक्साइड एक ट्रांसपेरेंट लाइम वाटर के पास जब जाता है तो वो रिएक्ट कर लेता है, एंड वो रिएक्शन करने की वजह से उसमें एक सस्पेंशन फॉर्म हो जाता है, कोलाइडल नेचर फॉर्म हो जाता है, एंड वो कोलाइडल नेचर के वजह से उसका जो कलर होता है वो मिल्क जैसा बन जाता है, दूध जैसा बन जाता है। तो इन शॉर्ट हम लोग क्या बोल सकते हैं कि carbon dioxide will convert the lime water into the milky substance. आपको ये फिलहाल में याद रखना है। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये दो एक्सपेरिमेंट आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा। पहला जो एक्सपेरिमेंट था वो कार्बन डाइऑक्साइड का नेचर बताने के लिए था, कोयले को जला के, एंड सेकेंड जो था वो लाइम वाटर को एक टेस्ट ट्यूब में लेके उसको, अ, कन्वर्ट करके दिखाना था कि मिल्क में कैसे वो कन्वर्ट हो रहा है। क्लियर है? अब मैं यहाँ पे चर्चा करूंगा कि ये जो कार्बन होता है या फिर कार्बन डाइऑक्साइड होता है, इसके कुछ प्रॉपर्टीज होते हैं, ठीक है ना। बेसिक प्रॉपर्टीज मैं बताऊंगा जो कि आपको पता है ऑलरेडी, फिर इसके बारे में चर्चा करेंगे और ज्यादा डीप में जाके इसके बारे में, अ, हम लोग स्टडी करेंगे, ठीक है।
तो सबसे पहली बात यहाँ पे मैं बताऊंगा कि कार्बन जो होता है उसका जो एलिमेंट का, ये सब आपने फर्स्ट लेक्चर में भी मैंने बताया था, कार्बन का जो एटॉमिक नंबर होता है वो कितना होता है, सिक्स होता है, और इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है वो टू कॉमा फोर होता है, और वही इसकी हम लोग वैलेंसी की बात करें तो फोर होता है। ये हमने ऑलरेडी स्टडी किया था पहले लेक्चर में। लेकिन वही कार्बन डाइऑक्साइड की बात करूं तो कार्बन डाइऑक्साइड में आपको दो तीन चीज पढ़ना है कि कार्बन डाइऑक्साइड जो होता है इसका जो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला होता है वो होता है सी ओ टू, एंड इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला अगर आपको पता है तो you can also calculate the molecular weight. तो मॉलिक्यूलर वेट यहां पे मैं लिख के दिखाता हूं। <coughs> मॉलिक्यूलर वेट, तो मॉलिक्यूलर वेट जो होता है इस चीज का वो होता है 44। अब सवाल ये उठता है कि मॉलिक्यूलर वेट क्या होता है और किस तरह से निकाला जाता है, ये 44 क्यों आया, ये मैं आपको बताऊंगा। ये आपके सिलेबस में इंक्लूड नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आपको बताऊंगा किस प्रकार हम लोग निकालते हैं, ये भी ध्यान से समझ लो यहाँ पे दोस्तों। मॉलिक्यूलर वेट 44 क्यों है, क्योंकि अगर आप देखोगे CO2 तो कार्बन है इसके अंदर और दो ऑक्सीजन है, करेक्ट है, एक कार्बन है दो ऑक्सीजन है, और कार्बन का अभी मुझे क्या निकालना है, मॉलिक्यूलर का वेट निकालना है। तो वेट निकालने के लिए ये पूरे मॉलिक्यूल है, ये CO2 क्या है मेरे लिए एक मॉलिक्यूल है, लेकिन अगर मैं कार्बन को अलग कर दूं और ऑक्सीजन को अलग कर दूं तो ये क्या हो जाएंगे, एलिमेंट्स हो जाएंगे, तो यानी कि एटम हो जाएगा। तो यानी कि मॉलिक्यूलर वेट निकालने के मुझे के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, ये दोनों ही एलिमेंट का एटॉमिक वेट निकालना पड़ेगा और फिर दोनों को प्लस कर दूंगा तो क्या बन जाएगा, मेरा मॉलिक्यूल का वेट बन जाएगा। तो किस प्रकार करेंगे, कार्बन का हमें पता है, कार्बन का जो एटॉमिक वेट होता है वो होता है ट्वेल्व और ऑक्सीजन का जो एटॉमिक वेट होता है वो होता है 16, लेकिन ऑक्सीजन दो है इसके लिए इसको 2 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो ये 12 और ये plus 16 multiply by two is 32, तो 12 plus 32 will get 44। तो इस प्रकार हम लोग कोई भी गिवन, कोई भी चीज दिया हो, कोई भी कंपाउंड दिया हो, कोई भी मॉलिक्यूल दिया हो, उसका मॉलिक्यूलर वेट निकाल सकते हैं। तो आपको याद रखना है molecular formula of carbon dioxide is CO2, इसका मॉलिक्यूलर वेट होता है 44। और एक और चीज ध्यान में रखने वाली बात है, इसका जो मेल्टिंग पॉइंट होता है, ये आपको कोई पूछेगा तो नहीं, मेल्टिंग पॉइंट आपको याद रखना है जो कि होता है माइनस फिफ्टी सिक्स दशमलव छह, यानी कि छप्पन दशमलव छह होता है, 56.6 बोलते हैं हम लोग, इसका मेल्टिंग पॉइंट होता है डिग्री सेल्सियस में। तो ये आपको याद रखना है, पूछेगा तो कोई नहीं, बस बेसिकली आपको समझने के लिए ये चीज याद रखने की जरूरत है। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये कार्बन डाइऑक्साइड का बेसिक प्रॉपर्टी आपको समझ में आ गया होगा। एंड ये कहां से आता है, क्यों आता है, ये सभी चीज ऑलरेडी हमने डिस्कस किया है कि फॉसिल फ्यूल्स का फॉर्मेशन जब हुआ था तब भी ये कार्बन डाइऑक्साइड अंदर जमा हो गया था, कार्बन एंड वगैरह वगैरह एटमॉस्फेयर में भी कैसे आया, ये सभी चीज ऑलरेडी हमने डिस्कस किया है। ठीक है, अब यहाँ पे एक और एक्सपेरिमेंट मैं चर्चा करना चाहूंगा। जैसे कि हमने आपको बर्निंग ऑफ कोल और लाइम वाटर का एक्सपेरिमेंट बताया, तो सेम उसी प्रकार एक और छोटा सा एक्सपेरिमेंट है, यहाँ पे मैं बताने की कोशिश करूंगा आप लोग को। तो लेट्स सपोज यहाँ पे मैं क्या ले रहा हूं, जैसे मैंने आपको ऑलरेडी बताया था, ठीक है ना, लेट्स सपोज यहां पे मैं ले रहा हूं calcium carbonate, that is C A C O three जब ले रहा हूं, तो कैल्शियम कार्बोनेट में मैंने इस बार क्या प्लस कर दिया, two molecules of hydrochloric acid, मतलब क्या किया मैंने, इसको रिएक्ट किया, यानी कैल्शियम कार्बोनेट में मैं हाइड्रोक्लोरिक एसिड को प्लस कर रहा हूं, तो हमें क्या मिलेगा बदले में, ये कैल्शियम और ये Cl।
वो भी दो Cl है, तो ये अपना एक कंपाउंड बना लेंगे, बना लेंगे C A C L two, जिसको हम लोग बोलते हैं कैल्शियम क्लोराइड। तो C A C L two बनाएंगे एंड साथ ही में जब ये सी ए और सी एल टू चले गए तो क्या बच जा रहा है यहाँ पे, यहाँ पे हाइड्रोजन बच जा रहा है, यहाँ पे ऑक्सीजन बच रहा है और यहाँ पे कार्बन बच रहा है। यानी कि हाइड्रोजन के साथ ऑक्सीजन जाएगा तो क्या बन जाएगा, वाटर बन जाएगा, और कार्बन के साथ जब ऑक्सीजन गया तो क्या बन जाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड बन जाएगा। यानी कि ये जब रिएक्शन हुआ कैल्शियम कार्बोनेट का हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ, तो मेरा कैल्शियम क्लोराइड तो बनता ही है, लेकिन साथ में वाटर का फॉर्मेशन हुआ और साथ में कार्बन डाइऑक्साइड का फॉर्मेशन हुआ। अब ये एक्सपेरिमेंट हमें क्यों करना है, बेसिकली क्या करना है, जैसे कि अगर मैं आपको बात बोलूं कि हम लोग जो है कार्बन डाइऑक्साइड को बनाते हैं, हम क्या करते हैं, ऑक्सीजन को लेते हैं एटमॉस्फेयर से और कार्बन डाइऑक्साइड को रिलीज करते हैं और वो एटमॉस्फेयर में कार्बन डाइऑक्साइड इस प्रकार आ जाता है, ठीक है। लेकिन अगर मुझे कोई पूछे क्या आप एक लैबोरेटरी के अंदर, एक प्रैक्टिकल लैब के अंदर एक्सपेरिमेंट्स करके आप कार्बन डाइऑक्साइड बना सकते हैं क्या? Yes, we can prepare carbon dioxide in the laboratory also by doing this experiment. आपको करना क्या होगा, बस आपको ये चीज ध्यान में रखना है कि आपको बस ये करना है, सबसे पहले आपको यहां पे एक बीकर ले लेना है, ठीक है ना, एक समझ लो एक फ्लास्क ले लेना है, एक फ्लास्क ले लो, छोटा सा फ्लास्क ले लो एंड फ्लास्क में आपको भर देना है कैल्शियम कार्बोनेट। क्या भर देना है, मैंने CO CO3 भर दिया, कैल्शियम कार्बोनेट आपको आपने क्या कर दिया, इसके अंदर भर दिया। अब आपको क्या करना है, यही फ्लास्क के अंदर आपको एंटर कर देना है HCl को, यानी हाइड्रोक्लोरिक एसिड और कैल्शियम कार्बोनेट को दोनों को मैंने एक साथ इसके अंदर डाल दिया। और यहां से मैंने एक पाइपलाइन कनेक्ट करके यहां पे क्या कर दिया, एक अलग से पाइपलाइन कनेक्ट किया और कनेक्ट करके यहां से एक अलग से एक बीकर में कुछ चीज मैं यहां पे छोड़ दिया कलेक्ट करने के लिए। तो होगा क्या, अब देखो ध्यान से, होगा क्या इसमें, ये चीज आपको ध्यान से देखना है। तो जैसे मैंने बोला कि जब कैल्शियम कार्बोनेट के साथ हाइड्रोक्लोरिक एसिड जब रिएक्ट करेंगे, ये दोनों जब आपस में रिएक्ट जब करेंगे, तो जब ये दोनों आपस में रिएक्ट करेंगे तो सबसे पहली बात तो कैल्शियम और क्लोराइड मिलकर कैल्शियम कार्बोनेट बना लेंगे, कैल्शियम क्लोराइड बना देंगे, जो कि एक, एक प्रोडक्ट रहेगा जो कि इसी के अंदर हो जाएगा, वाटर जो रहेगा वो इसी के अंदर हो जाएगा। लेकिन CO2 जो क्या है मेरा एक गैस है, यानी कि जो चीज इसके रिएक्शन की वजह से बन रहा है वो एक गैस है। तो गैस क्या करेगा, यहां से भागना शुरू करेगा, क्योंकि हमको गैस की प्रॉपर्टी पता है कि जब भी वो बनती है तो वो भागने की कोशिश करती है एटमॉस्फेयर में। तो यहां से उसका रास्ता क्लियर है, तो यहां से भागने की कोशिश करेगा। जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस है यहां से भागेगा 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 और यहां तक आएगा, और यहां पे जाके एक और बीकर मैंने लगा के रखा है और इसको यहां पे मैं जमा करके रख लूंगा, CO2 यहां से कलेक्ट करूंगा। तो इन दिस वे, ऐसे तरीके से हम कार्बन डाइऑक्साइड को यहां से अलग से कलेक्ट कर सकते हैं और इस प्रकार हम लोग बना सकते हैं। तो बाय यूजिंग दिस एक्सपेरिमेंट, ये एक्सपेरिमेंट के द्वारा हम क्या कर सकते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड जो भी है हम लोग इसको बना सकते हैं और उसको अपने जो भी यूज होगा उसके लिए हम लोग इसको प्रिपेयर कर सकते हैं, ठीक है। और ये बेसिकली किया भी जाता है, जब भी कार्बन डाइऑक्साइड बनाने की नौबत आती है तो ये चीज करते हैं एंड नॉर्मली इसको मार्केट में बेचा जाता है एज ए कार्बन डाइऑक्साइड, आपको पता ही होगा, ठीक है, इसको बेचा जाता है। अब यहाँ पे दो और चीज यहाँ पे बताना चाहूंगा जो कि आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि है आपका कार्बन डाइऑक्साइड जो हमने पढ़ा उसके क्या यूजेस है और क्या इसका कुछ केमिकल प्रॉपर्टीज है, ये थोड़ा सा चर्चा करूंगा। फिर हमारा जो आज का ये लेक्चर है इसको हम लोग स्टॉप करेंगे, ठीक है। तो फटाफट से इसको रफ कर लेता हूं। उम्मीद करता हूं कि ये भी एक्सपेरिमेंट आपको बहुत ही अच्छे से एंड इजीली समझ में आ गया होगा। कुछ ज्यादा हार्ड था नहीं इसमें, कुछ भी सोचने वाली बात नहीं है, बस आपको जो भी दिख रहा है यहाँ पे ये आपको लर्न करके रखना है एंड कन्वीनियंस के तौर पे इसको याद करके रखना है, ठीक है। तो अब हम लोग फटाफट से बात करेंगे कि क्या इसका केमिकल प्रॉपर्टीज होता है, कार्बन डाइऑक्साइड का केमिकल प्रॉपर्टीज क्या है, इसके बारे में थोड़ा सा चर्चा करेंगे। लास्ट में फिर यूजेस के बारे में भी पढ़ लेंगे, फिर हम लोग आज का इस लेक्चर को स्टॉप कर देंगे। तो सबसे पहले केमिकल प्रॉपर्टीज। ओके, तो what is the chemical properties of this particular element which is known as the carbon dioxide, ठीक है। तो कार्बन डाइऑक्साइड की अगर मैं केमिकल प्रॉपर्टीज की बात करूं, सबसे पहले हमने पढ़ा कि कार्बन डाइऑक्साइड जो होता है ना, it is use for preparing most of the elements और मोस्ट ऑफ द कंपाउंड. जैसे कि अगर मैं आपको बताऊं कि आपका जो कैल्शियम कार्बोनेट होता है ये भी कार्बन डाइऑक्साइड से बनता है। अभी अभी देखा सी ए सी ओ थ्री, तो कैल्शियम कार्बोनेट ले लो। फिर आपका बहुत सारे हैं N A H C O three, जिसको हम लोग बोलते हैं सोडियम बाइकार्बोनेट, और इसका एक और नाम है बेकिंग सोडा। तो बेकिंग सोडा बनाने में भी कार्बन डाइऑक्साइड लगेगा। फिर एक और नाम है N A two C O three, यानी कि सोडियम कार्बोनेट, जिसको हम लोग बोलते हैं वॉशिंग सोडा। तो वॉशिंग सोडा बनाने के लिए भी सी ओ थ्री है इसके अंदर, यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड से ही बना होगा। यानी कि अगर मैं बात बोलूं कि वॉशिंग सोडा ले लो या फिर जिसको हम लोग सोडियम कार्बोनेट बोलते हैं, सोडियम बाइकार्बोनेट ले लो, कैल्शियम कार्बोनेट ले लो, ये सभी चीज को बनाने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड की जरूरत पड़ती है। यानी कि ये चीज आपको क्लियर हो गया होगा। सेकंड चीज यहां पे अगर मैं बात बताने की कोशिश करूं कि बेकिंग सोडा जो बनता है हम लोग का, इसके पीछे प्रोसेस भी होता है। अगर मैं इसका एक्सपेरिमेंट भी लिख के दिखाऊं तो किस प्रकार बनता है वो भी मैं आपको बता देता हूं कि हम समझ लो मैंने two molecules of sodium hydroxide लिया and two molecules of sodium hydroxide में जब मैंने कार्बन डाइऑक्साइड का रिएक्शन किया तो होना क्या है इसमें कि यहां पे Na जो था वो टू के साथ चला के CO3 को ले लेगा साथ में, और ये बना लेगा Na2CO3, ये इस तरह से बना लेगा Na2CO3 और साथ में पानी जो है वो रिलीज हो जाएगा। तो इस तरह आपने क्या बना लिया, वॉशिंग सोडा बना लिया, जिसको हम लोग सोडियम कार्बोनेट बोलते हैं। वैसे ही आपको अगर सोडियम बाइकार्बोनेट बनाना होगा तो आप बना सकते हो, यही चीज ले लो जिसको नाम है सोडियम कार्बोनेट, Na2CO3 ले लो, और साथ में मैंने इसमें क्या कर लिया, थोड़ा पानी ऐड कर लिया और साथ में एक कार्बन डाइऑक्साइड को रिएक्ट कर लिया, तो ये क्या बन जाएगा, NaHCO3 बन जाएगा, यानी कि सोडियम बाइकार्बोनेट बन जाएगा, वो भी टू मॉलिक्यूल्स, आप देख सकते हो। तो इस प्रकार हम लोग वॉशिंग सोडा बना सकते हैं, इस प्रकार हम लोग सोडियम बाइकार्बोनेट यानी कि बेकिंग सोडा बना सकते हैं। तो इन शॉर्ट ये चीज क्लियर हो गया होगा कि क्या होता है इसका chemical properties, and chemical properties के हेल्प से हम लोग कार्बन डाइऑक्साइड का यूज करके हम लोग क्या बना सकते हैं, baking washing soda and also baking soda जो है हम लोग बना सकते हैं। एंड साथ ही में एक और चीज की बात करें कि ये जो पर्टिकुलर कार्बन डाइऑक्साइड होता है ये बहुत सारे जगह पे इसका इस्तेमाल किया जाता है ताकि अलग-अलग चीज इससे बनाया जा सके एंड अलग-अलग एक्सपेरिमेंट्स में कार्बन डाइऑक्साइड का डायरेक्टली तौर पे इस्तेमाल होता है। क्लियर दोस्तों? तो ये तो हमने कुछ बात कर लिया इसके बारे में, केमिकल प्रॉपर्टीज के बारे में। अब थोड़ा सा हम चर्चा करेंगे कि ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है ये इस तरह से यूज तो होता है बनाने में, लेकिन एग्जैक्टली में कमर्शियल पर्पस क्या है इसका, बेचने के मामले में इसका, इसका यूज क्या है, ये सभी चीज हम लोग चर्चा करेंगे। तो ये हमारा इस पर्टिकुलर लेक्चर का आखिरी टॉपिक होने वाला है, तो ध्यान से देख लो, पांच मिनट का और सेशन लूंगा ज्यादा से ज्यादा, फिर हम लोग आज के इस लेक्चर को स्टॉप करेंगे, ठीक है। तो ध्यान से देखिएगा, हम लोग पढ़ने वाले हैं कि क्या होता है यूजेस ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है ना, uses of CO2, carbon dioxide कहां कहां इस्तेमाल होता है और कैसे इस्तेमाल होता है, ये सभी चीज हम लोग आज के इस पर्टिकुलर टॉपिक में देखने वाले हैं। तो सबसे पहले CO2 जो होता है दोस्तों, ये सबसे ज्यादा आपने देखा होगा जो इस्तेमाल होता है कार्बन डाइऑक्साइड जो होता है वो आपके कोल्ड ड्रिंक्स में होता है, ठीक है ना। कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह आपने देखा है, कोल्ड ड्रिंक्स में जो भी गैस भरी होती है ना, जो आप खोलते हो तो गैस बाहर आती है, तो कोल्ड ड्रिंक्स में जो गैस भरी होती है और जो बाहर आती है वो वाली गैस कौन सी होती है, कार्बन डाइऑक्साइड होती है। और आप में से बहुत सारे लोग होंगे जिनको शायद ये नहीं पता होगा, तो ये चीज ध्यान में रखना, जो कोल्ड ड्रिंक होते हैं, एरेटेड ड्रिंक्स भी बोलते हैं जिसको, तो वो सभी के अंदर जो गैस होती है उसको हम लोग बोलते हैं कार्बन डाइऑक्साइड। तो carbon dioxide is use to make the cold drinks और एरेटेड ड्रिंक्स। फिर जो सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड होता है जिसको हम लोग ड्राई आइस भी बोलते हैं, ठीक है ना, सॉलिड CO2, इसको हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, सॉलिड सीओ को बोला जाता है ड्राई आइस। तो ड्राई आइस जो होता है दूध या फिर दूध से बने हुए प्रोडक्ट्स को स्टोर करने के लिए, ठंडा रखने के लिए इसका इस्तेमाल होता है। तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। साथ ही मैं आपको बताऊंगा कि फायर एक्सटिंग्विशर जो होता है, आग बुझाने में जो काम आता है ना फायर एक्सटिंग्विशर, जो लाल कलर का एक बॉटल जैसा डब्बा होता है, कंपनी में, ऑफिसेस में, स्कूल्स में होता है, आपने देखा होगा इस तरह से सिलेंडर जैसा होता है, ठीक है ना, ऐसा सिलेंडर एक बॉटल होता है, इसके ऊपर एक टैप लगा रहता है रेड कलर का, तो वो फायर एक्सटिंग्विशर होता है। फायर एक्सटिंग्विशर में जो गैस भरी होती है वो क्या होती है, कार्बन डाइऑक्साइड ही होती है। तो इसका इस्तेमाल फायर एक्सटिंग्विशर्स में भी होता है। और इसके अलावा अगर बात किया जाए तो प्लांट इसका इस्तेमाल करता है फोटोसिंथेसिस प्रोसेस करने के लिए, करेक्ट है, तो ये भी उसका एक रूल हो गया फोटोसिंथेसिस के लिए। फिर जो ड्राई क्लीनिंग प्रोसेस होता है, आपके जो कोट वगैरह होते हैं, ब्लेजर, ब्रेज, ब्लेजर्स वगैरह होते हैं ना दोस्तों, तो ब्लेजर्स वगैरह में क्या होते हैं नॉर्मली एक तरीके से जो कोटिंग कोट्स वगैरह जो आप सूट्स वगैरह पहनते हो उसके ऊपर जो ड्राई क्लीनिंग प्रोसेस होता है उसमें भी कार्बन डाइऑक्साइड जो गैस है वो पास किया जाता है, करेक्ट है। तो ये चीज आपको ध्यान में रखना है। और इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो कार्बन डाइऑक्साइड जो है नॉर्मली फायर एक्सटिंग्विशर्स में यूज होता है, कैफीन कॉफी बनाने के जो प्रोसेस होता है उसमें भी यूज होता है, and there are so many process जिसमें क्या होता है कार्बन डाइऑक्साइड जो है डायरेक्टली तौर पे इस्तेमाल होता है, ठीक है। तो यही था हमारा uses of carbon dioxide and chemical properties, तो हमने देख लिया। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, हमारा लेक्चर को आज ही हम लोग स्टॉप करेंगे। एंड दोस्तों इसके बाद जो हमारा लेक्चर नंबर सिक्स आएगा ना, उसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक, जैसे मैंने बोला कि CO2 जो है वो फायर एक्सटिंग्विशर में यूज होता है, तो फायर एक्सटिंग्विशर में वो किस प्रकार यूज होता है ना दोस्तों, ये पूरा का पूरा मैं आपको केमिकल रिएक्शन के साथ एक्सप्लेन करके दिखाऊंगा, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आपके लिए होने वाला है। तो ध्यान से देखिएगा अगला लेक्चर। तो आज के लिए इतना ही। हमारा ये आज का lecture video आपको कैसा लगा है दोस्तों, प्लीज हमें कमेंट करके बताइएगा, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा। और आपको अगर ये वीडियो थोड़ा भी पसंद आया है, यूजफुल लगा है फ्रेंड्स, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोग के साथ, फटाफट से शेयर कर देना। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.